मित्रों, पबजी आज से बैन, भारत में पबजी नहीं चलेगा।
दंगे कराएंगे क्या आप?
रुको जरा, सबर करो।
हिंदू भाइयों, शेर बनो, जवाब दो। ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
अब यहाँ ध्यान देने वाली दो बातें हैं। अगर मोदी जी ने या सरकार ने कह भी दिया है कि पबजी बैन है, तो सरकार ने प्रॉपर जो 118 ऐप्स की लिस्ट निकाली है उसमें पबजी मोबाइल के लेविक वाले वर्जन, यानी कि जो मेन पबजी मोबाइल है उसका भी नाम लिखा है और नीचे पबजी लाइट का भी नाम लिखा हुआ है। ठीक, तो ये दोनों पबजी मोबाइल के वर्जन्स का नाम लिखा हुआ है स्पेसिफिकली। लेकिन क्या आपने ये नोटिस किया या पूरे लिस्ट में ढूंढा कि क्या pubg pc भी बैन है? जनता के पास अभी भी अपॉर्चुनिटी है कि वो पीसी पे आ सकती है। पबजी बैन नहीं है, पबजी मोबाइल सिर्फ बैन हुआ है, आप ये समझिए। अब कुछ लोग मुझे क्रिटिसाइज़ भी कर सकते हैं कि आ, बहुत बड़ा एक बेस था मोबाइल से गेम खेलने वालों का। मैं जानता हूँ आपका गुस्सा, आपका दुख समझ सकता हूँ मैं, क्योंकि मैं भी खेलता हूँ, खेलता था कह सकते हैं। और लेकिन उतने क्रेज़ से नहीं कि चार चार छः छः घंटा बैठ के खेलूँ, लेकिन दो तीन मैच चार मैच लगातार खेल सकते हैं वगैरह वगैरह। लेकिन अब इस समस्या को, इस आपदा को अवसर में बदलने के लिए आप दो तीन चीज़ों पर ध्यान दीजिए। हर चीज़ आपको अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए, कम से कम उस हद तक ढूंढिए जिस हद तक मिल जाए, आपका काम चल जाए। और यहाँ काम दौड़ भी सकता है। माना कि हमारे देश में जितने स्मार्टफोन यूज़र्स हैं उतने पीसी यूज़र्स नहीं हैं, और अगर पीसी यूज़र्स हैं तो उतने हाई टेक या हाई एंड पीसी यूज़र्स नहीं हैं कि pubg pc को चला सकें। लेकिन वो बहुत ज़्यादा स्पेसिफिकेशन मांगता भी नहीं, लेकिन एक एवरेज तो मांगता ही है। तो pubg pc की पहली बात तो सेल्स बढ़ जाएंगी। एक हज़ार रुपये का मिलता है, कभी कभी सेल आती है तो फिफ्टी परसेंट का भी हो जाता है वो, तो पाँच सौ रुपये का भी मिल जाता है। यहाँ पे एक मनी फैक्टर भी फंस जाता है। तो इसके भी हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, तो मैं वो भी बताऊंगा ज़रूर, मैं उसको छुपाना नहीं, क्योंकि मुझे कोई पबजी से डीलिंग तो है नहीं कि मैं पबजी के एडवर्टाइजमेंट कर रहा हूँ, लेकिन एक ये एंगल भी बताना चाह रहा था मैं। दूसरा, लोग ये क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं कि मोदी सरकार ये ई स्पोर्ट्स का या फिर गेमिंग इंडस्ट्री का बढ़ावा करना चाहती थी, लेकिन अचानक से पबजी बैन कर दिया। आ, ये मतलब कि क्रिटिसिज्म एक तरीके का। आ, मैं उनसे कहना चाहता हूँ कि मोस्टली अगर जनता या कोई भी बड़े बड़े कंपटीशन होते हैं तो कंसोल वाले होते हैं या पीसी के होते हैं। जब से पबजी मोबाइल का सिलसिला है जो क्रेज़ में है, तो उस वजह से पबजी मोबाइल हो भी जा रहा है, लेकिन पीसी वाला ज़्यादा कंपटीशन में आता है। आप ये समझिए, उसमें ज़्यादा अच्छा इन्वायरमेंट दिखता है, ज़्यादा अच्छा रियलिस्टिक ग्राफिक्स हैं उसमें, आप ज़्यादा अच्छे तरीके से उसको खेल सकते हैं, उसको एकदम जी सकते हैं, और सारे फंक्शन तो वही वाले हैं। समस्या इतनी है कि जब एक बड़ा क्राउड अफोर्ड नहीं कर सकता तो थोड़ा सा क्राउड बेस कम हो जाता है, लेकिन धीरे धीरे अगर जनता खेलेगी, अफोर्ड कर पाएगी, आगे परचेज करे गेम या फिर जो भी है। तो अगर हमारे देश में बिटकॉइन माइनिंग के लिए आज धड़ल्ले से ग्राफिक कार्ड्स खरीदे जा रहे थे, पीसी बनवाए जा रहे थे, फिर धड़ल्ले से बेचे गए, आप लोग को दौर याद होगा। तो क्या सेकेंड हैंड में चीज़ें नहीं मिलती? आप ही समझिए सेकेंड हैंड मार्केट कितना बड़ा है। जिसको खेलना होगा वो अरेंज कर सकता है। और इस pubg pc से अच्छा एक्सपीरियंस मुझे नहीं लगता कि PUBG MOBILE दे सकता है। अब आप लोग सोच रहे हो कि मैं पहले कहाँ था, या ये बातें किसी ने पहले क्यों नहीं की या क्यों नहीं सोची, क्योंकि एक जो कंफर्ट जोन होता है मोबाइल में था, अभी भी है, और वो मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ। और लोग जब स्विच करेंगे तो कॉल ऑफ ड्यूटी पे भी जाएंगे या फ्री फायर पे भी जाएंगे, वो मैं नहीं कह रहा हूँ। जिसको मोबाइल का क्रेज़ समझ में आता है, जिसको मोबाइल की कंफर्टेबिलिटी समझ में आती है, वो पीसी पे शायद ना जाए। लेकिन ये मान के बैठ जाना कि पबजी भारत से गायब हो गया है, आप गलती कर रहे हैं। आप pubg pc खेल सकते हैं अभी भी। अब जो दो बेसिक फ़र्क है, लोग कह रहे हैं कि pubg pc रह क्यों गया और PUBG MOBILE ही क्यों बैन हो गया, दोनों के अलग अलग कारण हैं, अपने सेपरेट कारण है, जेन्युइन कारण। PUBG MOBILE टेंसेंट द्वारा है, तो टेंसेंट चाइना बेस्ड कंपनी है, और pubg pc क्राफ्टन का है, और Krafton South Korea based company है। तो हमें साउथ कोरिया से कोई दुश्मनी नहीं है, हमें टेंसेंट से है, हमें चाइना से है, तो इसलिए PUBG MOBILE को बैन किया गया। मेरा सरकार से ये सवाल है कि जब 50-60 ऐप जो पहले बैन किए थे उसके साथ ये 118 क्यों छोड़ दिए, और कितने बाकी हैं कि धीरे धीरे आप बैन करने वाले हैं, और ये स्टेप एक एक करके क्यों लिया जा रहा है, एक बार में क्यों नहीं लिया गया? मुझे ऐसा लगता है कि PUBG MOBILE वापस आ सकता है। एक मैं आपको होप इसलिए देना चाहता हूँ क्योंकि कंपनियाँ जो चाइनीज़ कंपनियाँ हैं, जो वो सबको एक मौका दिया जाता है कि आप एक ऐसी डील प्रस्तुत करिए जिससे हम आपको एग्जिस्ट करने दें, लेकिन आप अपनी पॉलिसीज़ हमारे हिसाब से बनाएंगे, आपके शेयर हमारे हिसाब से रहेंगे। मतलब हमारी यहाँ से कोई प्राइवेट कंपनी इन्वेस्ट करेगी या फिर एक डाटाबेस लीक ना हो, मतलब जितने भी एग्रीमेंट्स होते हैं, जितनी भी चीज़ें होती हैं कंपनियों के साथ बनाए जाते हैं, क्योंकि वो भी जानता है कि इंडिया से बड़ा मार्केट चाइना के अलावा और कोई नहीं है, लिटरली कोई नहीं। हर मामले में हम बहुत बड़े मार्केट हैं और इंडिया के साथ कोई रिस्क नहीं ले सकता। तो पबजी के वापस आने की बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं। कब आता है, शायद ये टेंशन चली जाए तो, शायद ये टेंशन जाने के लिए ही ये सब किया जाए कि हम डील्स कर रहे हैं भाई, कंपनियां रहने दो वगैरह वगैरह। अब वो फ्यूचर में देखा जाएगा, लेकिन अभी जो हुआ है सिक्योरिटी पर्पज़ से अगर हुआ है तो अप्रिशिएट करना चाहिए। और बाकी पीसी पे आओ, पीसी पे बहुत ज़्यादा स्कोप है। आपने बड़े बड़े गेमर्स को भी पीसी पे ही खेलते हुए देखा है, और हो सकता है कि मैं भी pubg pc डाउनलोड करूं। तो अगर कोई करने वाला है, कोई मेरे इस पर्सपेक्टिव से सहमति रखता है तो कमेंट बताए, असहमति रखता है तो भी कमेंट बताए कि उसका क्या पॉइंट ऑफ व्यू है इस बैन पे, pubg pc के होने पे, PUBG MOBILE के ना होने पे। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। Jai Hind, Vande Matram.
Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers.
Hindu भाइयों, शेर बनो, जवाब दो।
Hitting the licks in the band. Legacies, family.
ना शेर बन सको तो शेयर करो, दबा के शेयर करो।
Wait and see, look like a panda. Going out like a Montana.